हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C31 के बारे में और आज हम बात करेंगे how to setup keyboard के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। कीबोर्ड को सेटअप करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे इजी तरीका हम यूज़ करेंगे, हम कोई भी ऐप ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम कीबोर्ड को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कस्टमाइज़ की बात करें तो काफ़ी कुछ यहाँ पे हम अपने फ़ोन में कस्टमाइज़ कर सकते हैं कीबोर्ड में, जैसे कि काफ़ी हमें इमोजी मिलती है, जी आई एफ हो गया, वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं, गूगल ट्रांसलेट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम डायरेक्टली थीम चेंज कर सकते हैं, क्लिप बोर्ड मिलता है, टेक्स्ट को हम एडिट कर सकते हैं, जी बोर्ड को शेयर कर सकते हैं, वन हैंडेड वन मिलता है और फ्लोटिंग देखने को मिलता है। सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम और भी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि लैंग्वेज हो गया। उसके बाद परफॉर्मेंस पे क्लिक करेंगे, प्रेफरेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें लेआउट में वन हैंडेड मोड मिलेगा, कीबोर्ड का हाइट यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। इसके बाद थीम्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। टेक्स्ट करेक्शन में हमें यहाँ पे ऑटो करेक्शन का फीचर मिलेगा एंड जी लाइट टाइपिंग हो गया, voice typing, click board, dictionary, emoji, stickers and GIF हो गया, कुछ इस टाइप के फीचर्स मिलते हैं। मतलब पूरे फुल पैक यहाँ पे हमें जो है कीबोर्ड देखने को मिलती है, ठीक है। सो जो भी हो सेटअप आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.